तो आइए हम फिर हाजिर हैं एक और धमाकेदार सेशन के साथ। दोस्तों, आज का दिन modicare के लिए बहुत स्पेशल है। आज का दिन जश्न मनाने का दिन है। दुनिया में ज़्यादातर कंपनियाँ जहाँ एक प्रोडक्ट पर सक्सेस खड़ी कर लेती हैं, modicare ने आज एक पूरी नई कैटेगरी लॉन्च करी है, टेक कैटेगरी। दोस्तों, हर एक कैटेगरी लाखों लोगों को लाखों रुपया दिलाने में कैपेबल है modicare की, पर ये जो टेक कैटेगरी आई है, जो ये नई कैटेगरी आज लॉन्च की गई है, ये कैटेगरी आपके सारे सपने बड़े कर देगी और हर बड़े से बड़ा सपना आसानी के साथ पूरा कर देगी। तो हम इस सेशन में यही बात करेंगे कैसे आप और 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 बहुत बड़े सपने देख सकते हैं और कैसे आप उन सपनों को स्मार्टली पूरा कर सकते हैं। modicare ने एक नए लेवल पे खड़ा ला करके खड़ा कर दिया है हर मोदी केरियन को, हर उस व्यक्ति को जो modicare के साथ अपने सपने पूरे करना चाहता है। पर जैसा कि मैं हर सेशन की शुरुआत में करती हूँ, एक कहानी से शुरू करना चाहूँगी। एक जूते बनाने वाली कंपनी थी, उसने एक बार किसी पिछड़े देश में अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को भेजा कि जाओ जाकर के रिसर्च करो कि इस देश में अगर हम अपनी जूतों की फैक्ट्री लगाएँ तो वो ठीक डिसीजन रहेगा या नहीं रहेगा। तो उस कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव गया और वो वहाँ पे एयरपोर्ट पे उतरा, उसने पाँच सात मिनट इधर उधर देखा और फटाफट एक एसटीडी बूथ पे जाकर के कॉल किया, मुझे वापस बुला लो, यहाँ पे कोई जूते नहीं पहनता है। उसने कहा मुझे वापस बुला लो, जूतों की फैक्ट्री का सवाल ही नहीं उठता, यहाँ कोई जूते नहीं पहनता है। दूसरी एक और जूते बनाने वाली कंपनी थी, उसने भी अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजा कि जाइए जाकर के देखिए क्या हम यहाँ पे जूतों की फैक्ट्री लगाएँ। वो रिप्रेजेंटेटिव उसी देश में उतरा, पाँच मिनट के अंदर अंदर उसने दोबारा से उसने अपनी कंपनी को कॉल किया और उसने कहा जल्दी से फैक्ट्री लगाइए, बड़ी से बड़ी फैक्ट्री लगाइए, यहाँ पर किसी के पास जूते हैं ही नहीं। दोस्तों, ये होता है नज़र और नज़रिए का कमाल, ये होता है नज़रिए नज़रिए का अंतर। एक ने कहा यहाँ कोई जूते नहीं पहनता, दूसरे ने कहा यहाँ किसी के पास जूते हैं ही नहीं। उसको एक को इम्पॉसिबिलिटी दिखी, एक को पॉसिबिलिटी दिखी। जिसको पॉसिबिलिटी दिखी उसके कंपनी ने जूतों की फैक्ट्री लगाई और आज उस देश का बच्चा बच्चा चप्पे चप्पे पे जूते पहनने वाले लोग बिखरे पड़े हैं और वो कंपनी वहाँ की सबसे बड़ी जूता बनाने वाली कंपनी है। दोस्तों, आज हमारे साथ भी यही होने जा रहा है। हम एक ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं जिसकी ज़रूरत सबको है, पर उसकी अवेयरनेस बहुत कम है, वो प्रोडक्ट बहुत कम लोगों के पास है और बेसिकली किसी को नहीं पता कि ये प्रोडक्ट क्या कर सकता है। पर ज़रूरत, ये सच है कि ज़रूरत उस प्रोडक्ट की उतनी है जितनी कि किसी को जूतों की ज़रूरत होती है। दोस्तों, इट्स अमेजिंग, हमारी कंपनी इस लॉकडाउन पीरियड में, modicare इस लॉकडाउन पीरियड में, जबकि लोग अपने प्रोडक्ट कम कर रहे हैं, बड़ी से बड़ी कार बनाने वाली कंपनी भी सोच रही है कि किस प्रोडक्ट का कितने परसेंट मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा जब खुलेगा। हर कोई सोच सोच के कंजूसी से कंजर्वेटिव अप्रोच के साथ प्रोडक्ट ला रहा है। प्रोडक्ट लॉन्च तो बिल्कुल ही दूर की बात हो गई है।
ऐसे में हमारा modicare हमारी जेब में हाईएस्ट चेक दिलाने के टारगेट से, देखिए दोस्तों, ये जो गोल होता है, ये जो नियत होती है ना, ये सबसे बड़ी चीज़ होती है। अगर इस समय हमारी कंपनी ने सोच लिया होता कैसे पैसे बचाए, कैसे किसी तरह बस अपने आप को सेफ रखे, अगर हमारी कंपनी ने भी कंजर्वेटिव अप्रोच अपनाई होती तो हम भी बस किसी तरह लॉकडाउन की दुहाई दे करके अपने आप को समझा रहे होते कि क्या कर सकते हैं, जैसी भगवान की मर्जी। पर समीर मोदी जी ने इरादा किया हम लोगों की पॉकेट्स में हाईएस्ट पे आउट देने का, तो देखिए उस जिम्मेवारी के साथ जो पावर आ रही है और उस पावर का जो यूटिलाइजेशन modicare मैनेजमेंट कर रहा है, उसका एक बहुत बड़ा उदाहरण आपके सामने है। और वो ये ही है कि modicare ने एक ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसको लॉकडाउन में भी काम में लिया जा सकता है, जिसकी डिलीवरी की कोई ज़रूरत नहीं है, जिसकी कोई स्टॉक की ज़रूरत नहीं है, जो कभी आउट ऑफ स्टॉक नहीं हो सकता है, जिसकी ज़रूरत सबको है, हर किसी को उस प्रोडक्ट की ज़रूरत है, जिसकी अवेयरनेस क्रिएट घर बैठे की जा सकती है और जिसको खरीदा बेचा घर बैठे जा सकता है, जिसको इस्तेमाल घर बैठे किया जा सकता है। अगर लॉकडाउन भगवान ना करे, लॉकडाउन जितने भी समय चलता है, ये एक प्रोडक्ट ऐसा है जो आपको लखपति करोड़पति बना सकता है। तो क्या आप सब एक ऐसे प्रोडक्ट के लॉन्च के लिए, एक ऐसे प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पाने के लिए, इस नई कैटेगरी के टेक प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पाने के लिए तैयार हैं? Are you ready? तो आपको सारी इंफॉर्मेशन देने के लिए हमारे सामने आ रहे हैं हमारे modicare के ट्रेनिंग हेड श्री शरद, शरद चौधरी जी। आइए शरद चौधरी जी को सुनते हैं और देखते हैं इस प्रोडक्ट का presentation.
Dear leaders, good morning, good morning. And many, many congratulations to each one of you. आपको दिल से सलाम आपके जज्बे के लिए, आपकी मेहनत के लिए, जो आपने लॉकडाउन के बावजूद घर में रहते हुए लॉकडाउन के नियमों को पूरी तरह से फॉलो करते हुए पिछले छह दिन में जो बिजनेस में कमाल करके दिखाया है, वो चमत्कारी है, वो अनमैचेबल है, अनबीटेबल है। और मेरे को अब कोई डाउट नहीं है दिल में कि now Modicare will be the world's number one direct selling company. जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा, जो आपने लॉकडाउन के दिनों में मेहनत की है, एक जैसे बिजनेस का सैलाब आ जाएगा। जो आपने रिलेशनशिप्स बिल्ड किए हैं, आपको लॉकडाउन के बाद ये रिलेशनशिप्स बहुत मदद करेंगे बिजनेस को और तेजी से आगे बढ़ाने में। So really hats off to everybody. और अब इसी मोमेंटम को आगे बढ़ाते हुए हम आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं जिसको, जिसके बारे में आज हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, जो आज से पहले पूरी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में किसी ने भी लॉन्च नहीं किया। So this is for the first time we are launching this kind of product. और एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि लॉकडाउन प्रूफ है। लॉकडाउन का कोई भी असर इस प्रोडक्ट के ऊपर नहीं होगा।
इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए या आगे बेचने के लिए आपको कोरियर्स के ऊपर, शिपिंग के ऊपर, ट्रक्स के ऊपर, डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। So this is lockdown proof और ये आज की जरूरत है। शायद सबसे ज्यादा जरूरी अगर कोई हमारे लिए जो प्रोडक्ट है वो वो प्रोडक्ट है जिसकी अभी हम बात करने वाले हैं। वेल, इससे पहले कि मैं प्रोडक्ट के बारे में बात करूं, आइए थोड़ा सा बात करते हैं अपने मोबाइल फोन्स के बारे में। हम जानते हैं कि हमारी मोबाइल फोन्स अब हमारी जीवन रेखा के बराबर है। इनफैक्ट हमारी जो पूरा जिसे हम कहते हैं लाइफ है वो हमारे मोबाइल फोन में आ चुकी है। हम अपने मोबाइल फोन से सुबह से लेकर शाम तक न जाने कितनी बार कि कई सारे काम करते हैं। चाहे खाने का ऑर्डर करना हो, चाहे शॉपिंग करनी हो, modicare के बिजनेस की ऑर्डरिंग करनी हो, आपके modicare का स्टेटस आपने चेक करना है, पेमेंट्स करनी है, वगैरह वगैरह, सब कुछ हम आजकल जो है मोबाइल फोन्स में करते हैं। And now mobile phones are our life line. लेकिन अपनी लाइफ लाइन को, अपनी मोबाइल फोन की हम सुरक्षा कैसे करते हैं, उनको हम प्रोटेक्ट कैसे करते हैं? वेल, ज्यादातर लोग या तो एक कोई हार्ड कवर यूज कर लेंगे या एक स्क्रीन गार्ड यूज कर लेंगे। लेकिन इस प्रोटेक्शन से हमारे मोबाइल फोन को एक फिजिकल इंजरी से, फिजिकल डैमेज से प्रोटेक्शन तो मिल जाती है, पर क्या वाकई में जो मोबाइल फोन के अंदर हमारा पूरा लाइफ हिस्ट्री छिपा हुआ है, सेव्ड है, हमारी फोटोग्राफ्स, हमारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स, हमारा सोशल नेटवर्किंग का डिटेल, हमारे मैसेजेस, जो सब कुछ उसमें सेव्ड है, क्या वो डेटा प्रोटेक्टेड है? वेल, आपने सही गेस किया, नहीं। तो आइए चेक करते हैं कि क्या हो सकता है अगर हमने अपना डेटा प्रोटेक्ट नहीं किया। क्या हमारे ऊपर भी कोई हैकिंग अटैक हुआ है या नहीं? क्या आप जानना चाहेंगे? तो एक टूल है हमारे पास और उस टूल में आप अपना ईमेल आईडी जो भी यूज करते हैं वो डालिए और आपको ये मालूम चल जाएगा कि पास्ट में क्या आपका ईमेल आईडी हैक हुआ है या नहीं, या कोई डेटा ब्रीच हुआ है या नहीं, या जो आपकी सेंसिटिव प्राइवेट इंफॉर्मेशन है वो हैकर्स तक पहुंची है या नहीं। और इस टूल को यूज करने के लिए आप जा सकते हैं Mighty Guard alert dot Modicare dot com पर, या आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करें अपने मोबाइल फोन से और ये यूआरएल आपके ब्राउजर में खुल जाएगा। तो आइए इसको भी हम यूज करते हैं। सो मैं अपने लैपटॉप में ब्राउजर ओपन कर रहा हूं and I am going to Mighty Guard alert dot Modicare dot com और यहां पे आप देख रहे हैं कि ये दिखा रहा है कि अभी तक एक बहुत बड़ा नंबर है, 95 करोड़ अकाउंट्स हैक हो चुके हैं। मैं ये देखना चाहता हूं कि मेरा ईमेल आईडी में जो डेटा था क्या वो किसी हैकर के पास पहुंचा है या नहीं। नहीं तो मैं यहाँ पे ईमेल एड्रेस के सर्च यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स में अपना ईमेल आईडी डालता हूं Sharad Chaudhary at A O L dot com ये ईमेल आईडी मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा था और मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ सिक्योर देखते हैं क्या बताता है, मुझे खुद बहुत डर लग रहा है। Oops so email Sharad Chaudhary at A O L dot com found in fifteen known data breaches. Oh my God मैंने कभी एडोबे के ऊपर रजिस्टर किया था तो यहाँ से मेरे email address, password hint, passwords, user name hackers के पास पहुँच चुके हैं। और जिन जिन वेबसाइट्स के ऊपर मैंने रजिस्टर किया, ये पंद्रह ऐसी वेबसाइट्स हैं जहाँ से हैकर्स ने मेरी personal information, even a website like LinkedIn, email address और पासवर्ड वहाँ से लीक हो गया, या माई स्पेस जो कि एक बहुत पॉपुलर सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट थी, या Netlog. So this is very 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 scary. बहुत ही डरावना है कि पंद्रह बार मेरी ईमेल एड्रेस और पासवर्ड्स लीक हुए हैं। सो, ये टूल हमें बताता है कि हम किस तरह के इस समय टेक्नोलॉजी का जो हमारा पूरा दौर चल रहा है वो फायदेमंद तो है लेकिन खतरनाक भी है कि हम हमें हैकिंग का हम शिकार बने और हमें पता भी नहीं चला। तो इस टूल से हम पता कर सकते हैं कि पास्ट में हमारा डेटा ब्रीच हुआ या नहीं। And that is why we know कि हमें सुरक्षित रहना है। सो, तभी बहुत ज्यादा जरूरत है मोबाइल सिक्योरिटी की, क्योंकि कई बार हम जानते हैं कि हम वाईफाई, पब्लिक वाईफाई यूज करते हैं या एयरपोर्ट पे या होटल में वाईफाई यूज करते हैं। और मैं आपको बता दूं जो पब्लिक वाईफाई हम यूज करते हैं वो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। एक मीडियोकर हैकर भी अगर उस वाईफाई के नेटवर्क पे है जिस वाईफाई को आप यूज कर रहे हो, तो वो आपके अकाउंट में इंट्रूड कर सकता है और आपका डेटा चोरी कर सकता है। हम अपने फोन्स में बैंकिंग की, रिजर्वेशन की, ऑनलाइन डिलीवरी, गेम्स, कितनी सारी ऐप्स डाउनलोड कर सक करते हैं और हमें ये नहीं मालूम कि वो ऐप्स जेन्युइन हैं या उसमें से कुछ ऐप्स ऐसी हैं जो सेंध मारी कर रही हैं या जो चोरी कर रही हैं हमारे डेटा की। और कई बार हम कुछ मूवी कंटेंट या एंटरटेनमेंट कंटेंट को अनलॉक करने के लिए कुछ वेबसाइट्स पे जाते हैं, वहाँ से भी हमारा डेटा चोरी हो सकता है। और हमें कई बार फेक एसएमएस भी आते हैं कि आपने 50 लाख रुपए जीत लिए हैं, इस लिंक के ऊपर क्लिक करें, आपके अकाउंट में 50 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए जाएँगे। लेकिन जब हम उस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं और अपनी इंफॉर्मेशन एंटर करते हैं तो पता चलता है कि हमारे अकाउंट से ही पैसा निकल गया। And that is why we need mobile security. हमारे मोबाइल को हमारे बारे में हमसे भी ज्यादा मालूम है। हमारी मेमोरी, हमारी याददाश्त इतनी नहीं है जितनी हमारे मोबाइल की है। सो, कोई भी प्राइवेसी आजकल इस जमाने में नहीं रह गई। इनफैक्ट आपने कई बार ये ऑब्जर्व किया होगा कि आप किसी गूगल, आप गूगल डॉट कॉम पर गए और आपने कुछ सर्च किया। फॉर एग्जाम्पल आपने सर्च किया लेट्स से सम शूज, और जो आपने सर्च किया वो आपके फेसबुक फीड में भी कुछ वैसी ही एड्स आनी शुरू हो गई। कैसे मालूम चला फेसबुक को कि आपने गूगल पे जाके क्या सर्च किया था? कोई भी ब्राउजिंग हिस्ट्री प्राइवेट नहीं है आज के टाइम में। आईएसपी हो, जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हो, आपका ब्राउजर हो, आपके मोबाइल में जो ऐप्स इंस्टॉल्ड हैं उन्हें मालूम है कि आपकी हैबिट्स क्या हैं, आप क्या-क्या वेबसाइट जा रहे हैं, क्या यूज कर रहे हैं, और उनके पास आपकी private sensitive information like photographs, like passwords, like email IDs भी हो सकती हैं। और इस ईमेल आईडी पासवर्ड के साथ वो आपके नेट बैंकिंग ऐप्स में भी लॉग इन करके वहाँ से पैसा निकाल सकते हैं। So this is very very scary and डरावना। और आप यहाँ पे देख रहे हैं न्यूज कटिंग्स में कि तकरीबन 2019 के साल में डेढ़ करोड़ मोबाइल फोन्स इंडिया में हैक किए गए थे। कई सारे वायरसेस एंड्रॉयड के डिवाइसेस में आ चुके हैं, इंफेक्शन हो चुकी है एंड्रॉयड के डिवाइसेस में और वहाँ से डेटा लीक हो रहा है। नाउ इससे बचने का तरीका क्या है? अगर आप चाहते हैं कि आपकी private information, sensitive information leak ना हो, मोबाइल सिक्योरिटी रहे, आप सेफली मोबाइल को, इंटरनेट को एक्सेस करें, तो जो तरीका है जिसको आज हम लॉन्च करने वाले हैं कल के दिन में, आ, उसका नाम है Mighty guard, जो कि एक मोबाइल सिक्योरिटी ऐप है, मिलिट्री ग्रेड है, और इसमें जो टेक्नोलॉजी हमने यूज की है वो एक इजरायली टेक्नोलॉजी है। जो इंजीनियर्स ने इस Mighty guard ऐप को बनाया है वो इजराइल में बेस्ड हैं, और इजराइल, जैसे कि मैं आपको बता दूँ, सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी इजराइल की मानी जाती है जब हम बात करते हैं डिजिटल सिक्योरिटी की या डिजिटल सर्वेलेंस की। अपने आसपास इजराइल के जितने भी देश हैं वो सारे दुश्मन देश हैं। उनसे बचने के लिए इजराइल ने अपने आप को इतना डिजिटली स्ट्रॉन्ग कर दिया है कि वो अब नंबर वन बन चुका है डिजिटल सर्वेलेंस टेक्नोलॉजीज में। और वैसी ही टेक्नोलॉजी मिलिट्री ग्रेड हमने यूज की है Mighty guard में। और Mighty guard आपको आजादी देता है हर तरह के इंटरनेट थ्रेट से, किसी भी मॉलवेयर के अटैक से, किसी भी हैकिंग के अटैक से, और आप आजादी से बिना किसी टेंशन के आजाद होकर इंटरनेट को यूज कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन्स में और इंटरनेट का भरपूर फायदा और बेनिफिट ले सकते हैं बिना किसी टेंशन के आजाद होकर। तो आइए देखते हैं Mighty guard आपको क्या-क्या फीचर्स प्रोवाइड करता है और क्या-क्या उसके बेनिफिट्स हैं। सो Mighty guard आपको देगा एंटी थेफ्ट फीचर। अगर फोन चोरी हो जाता है तो उसके बाद आप अपने फोन को रिमोटली ब्लॉक कर सकते हैं। App lock feature, intruder alert, call blocker, parental control, data breach, privacy advisory and secure VPN. फायदे इसके ये हैं कि जब भी आप अपने मोबाइल फोन से इंटरनेट को ब्राउज कर रहे हैं तो वो प्राइवेट ब्राउजिंग है, आपके आईएसपी को भी नहीं पता चलेगा कि आपकी ब्राउजिंग हैबिट्स कौन सी हैं, तो आप एनोनिमसली ब्राउज कर सकते हैं। वेब सिक्योरिटी है, अगर आप एक पब्लिक वाईफाई यूज कर रहे हैं तो भी आपका जो आईपी है वो हिडन है, यानी कि वाईफाई पे कोई भी हैकर आपको पहचान नहीं सकता और आपके मोबाइल फोन में एंट्री नहीं ले सकता। और जैसे कि मैंने बताया, जो भी डेटा ट्रांसफर है वो मिलिट्री ग्रेड एनक्रिप्शन है। अगर कोई देखना भी चाहे और किसी तरीके से एंटर भी कर ले और आपका डेटा उसको मिल भी जाए तो भी वो डेटा पढ़ नहीं पाएगा, because वो एनक्रिप्टेड है and this is military grade encryption. आइए फटाफट हर एक बेनिफिट के बारे में बात करते हैं। जो सबसे पहला बेनिफिट है वो है एंटी थेफ्ट। जब आप इस को एक्टिवेट करेंगे, अ, मो-, अ, Mighty guard ऐप में, और इसमें कई सारे फीचर्स हैं, for example location of the device, आपको मालूम चल जाएगा कि आपका डिवाइस कहां पर पड़ा है, उसकी लोकेशन क्या है। लॉक डिवाइस रिमोटली, यानी कि आप अगर किसी ने आपका फोन चोरी कर लिया तो आप अपनी डिवाइस को रिमोटली लॉक कर सकते हैं। तो वो चोर ने बेशक फिजिकली आपका मोबाइल फोन चोरी कर लिया, लेकिन वो उसको यूज नहीं कर पाएगा। रिमोट सायरन की एक फैसिलिटी है, फोन बजना शुरू हो जाएगा, सायरन बजना शुरू हो जाएगा, और स्नैपशॉट ऑफ द थीफ, और अगर वो चोर फोन में एंट्री लेने की कोशिश करता है, पासवर्ड डालने की कोशिश करेगा, और अगर उसने तीन बार पासवर्ड गलत डाल दिया तो उसकी सेल्फी क्लिक हो जाएगी और उसका स्नैपशॉट कैप्चर हो जाएगा। Second feature is the app lock feature. कुछ वेबसाइट्स या कुछ ऐप्स ऐसी होंगी जो आप चाहते हैं कि वो सिर्फ आप ही यूज करें, अ, कोई और यूज ना करे आपके मोबाइल फोन्स में। चाहे वो फॉर एग्जांपल आपकी बिजनेस क्रिटिकल कोई ऐप है, जैसे हमारा modicare डॉट कॉम ऐप है, you want कि सिर्फ आप ही उसको यूज करें, तो आप एक ऐप लॉक फीचर इसमें एक्टिवेट कर सकते हैं। उस ऐप को यूज करने से पहले, अ, Mighty guard आपसे पिन मांगेगा, आप पिन डालेंगे जो सिर्फ आपको ही मालूम होगा, तभी उस ऐप को आप यूज कर पाएंगे। तो आपके बिना कोई भी ऐप को यूज नहीं कर सकता आपके अलावा। Then there is intruder alert. Now this is a beautiful feature. For example, आपका फोन कहीं पे पंद्रह बीस मिनट के लिए पड़ा है, अ, आपको ध्यान में नहीं रहा, कोई व्यक्ति आता है और वो आपके फोन का इस्तेमाल करने की कोशिश करता है, और अगर आपने पासवर्ड डाला हुआ है तो वो पासवर्ड एंटर करेगा। अगर तीन बार से ज्यादा पासवर्ड डल गया गलत, तीन बार से ज्यादा गलत पासवर्ड उन्होंने डाल दिया, तो ये Mighty guard की ऐप ऑटोमेटिकली उस व्यक्ति की फोटो खींच लेगी और आपको मालूम चल जाएगा कि आपकी परमिशन के बिना किसने आपके मोबाइल फोन को इस्तेमाल करने की कोशिश करी थी।
Then the fourth feature is call blocker. बहुत सारी फ्रॉड कॉल्स आती हैं, अनवांटेड कॉल्स आती हैं, you know marketing वालों की बहुत सारी कॉल्स आती हैं। आप उन नंबर्स को ब्लॉक कर सकते हो इस फीचर को यूज करके। पेरेंटल कंट्रोल फीचर है। बहुत सारी वेबसाइट्स या ऐप्स या कंटेंट ऐसा है जो आप चाहते हो कि बच्चे ना देखें। You know बच्चे आजकल नेटफ्लिक्स पे या हॉटस्टार पे मूवीज देखते रहते हैं, बट आप चाहते हो कि वो थोड़ा पढ़ाई में मन लगाएँ, तो आप पेरेंटल लॉक फीचर जो है एक्टिवेट कर सकते हैं। तो जो वेबसाइट्स चिल्ड्रन के लिए, बच्चों के लिए सूटेबल नहीं है, बच्चे उनको एक्सेस नहीं कर पाएँगे। Sixth is the data breach feature, जो हमने पहले भी देखा था Mighty Guard alert dot Modicare dot com पर जाकर। यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी डालें, अपने फ्रेंड्स की, अपने फैमिली मेंबर्स की, और ये आपको बता देगा कि क्या पास्ट में कुछ भी डेटा ब्रीच हुआ था इस ईमेल आईडी से रिलेटेड या नहीं। And then you can take precaution. अगर आपको मालूम चल जाए कि कुछ डेटा ब्रीच हुआ था तो आप उस ईमेल अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, या अगर वो ईमेल आईडी आपकी किसी बैंकिंग अकाउंट के साथ भी uh, जुड़ी हुई है तो आप वहां पे अपना ईमेल आईडी भी चेंज करा सकते हैं। Feature number seven is privacy advisory. हम कई बार कई सारी ऐप्स जब इंस्टॉल करते हैं तो वो ऐप्स हमसे परमिशन मांगता है, फॉर एग्जांपल कॉन्टैक्ट्स को एक्सेस करने के लिए या कैमरा एक्सेस करने के लिए, और हम ज्यादा गौर किए बिना जितनी भी परमिशंस उस ऐप ने हमसे मांगी हम सब के ऊपर यस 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 क्लिक करते जाते हैं। पर कई बार ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐप्स हमारा सेंसिटिव डेटा चोरी करना चाहे, तो इस फीचर में हमें यह मालूम चलेगा कि हमारे फोन में इस समय कौन सी ऐप इंस्टॉल्ड है और हमने उस ऐप को कौन कौन सी परमिशन दी हुई है। हम इसको एनालाइज कर सकते हैं, फिर जिस परमिशन को हम रिवॉक करना चाहें या रखना चाहें वो हम डिसाइड कर सकते हैं। Feature number eight and the most beautiful feature is a secure VPN. आप इस सिक्योर वीपीएन को जब आप एक्टिवेट करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप अपना सर्वर चूज कर सकते हैं। आप इंडिया का सर्वर चूज कर सकते हैं या अमेरिका का सर्वर चूज कर सकते हैं या सम यूरोपियन कंट्री का सर्वर चूज कर सकते हैं। तो इसका फायदा ये होगा कि जब आप सिक्योर वीपीएन यूज करके इंटरनेट को ब्राउज करेंगे तो एक तो आपका आईपी जो इंटरनेट एड्रेस है, जो इंटरनेट लोकेशन है, वो किसी को मालूम नहीं चलेगी, वो हिडन हो जाएगी। और दूसरा ये भी है कि फॉर एग्जाम्पल कुछ कंटेंट जो आप इंडिया में देख सकते हैं लेकिन जब आप इंडिया से बाहर गए वहां पर वो अवेलेबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जो मुझे याद आ रहा है, जैसे एक वेबसाइट है हॉटस्टार, हॉटस्टार इंडिया में बहुत पॉपुलर है। आ, मैं उसके ऊपर क्रिकेट हमेशा देखता रहता हूं जब भी क्रिकेट का मैच होता है। लेकिन जब आप मिडल ईस्ट में होते हैं, जब कभी आप दुबई में होते हैं, तो हॉटस्टार वहां पे अलाउड नहीं है। तो आप वहां पे वीपीएन यूज करिए, इंडिया वाला सर्वर चूज कर लें, क्योंकि हॉटस्टार इंडिया में अलाउड है तो आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। And this also gives you you know the the benefit of private browsing.
आप वाईफाई यूज कर रहे हो लेकिन कोई भी आपको पहचान नहीं पाएगा। आपका जो इंटरनेट के ऊपर आइडेंटिटी है वो एनोनिमस रहेगी और सिक्योर तरीके से आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हो। तो जब आप ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो ये ऐप आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा, आपको उन परमिशंस को अलाउ करना है। बहुत ही क्लियरली ये आपको बताएगा कि क्या-क्या परमिशंस ये ऐप ले रहा है। So this is a very very beautiful wonderful app. और, uh, you know, uh, तो इस तरह का एक होम स्क्रीन रहेगा जिसके ऊपर ये आठों फीचर्स आपके एक्टिवेटेड हैं या नहीं है ये दिखाएगा। अगर फीचर एक्टिवेटेड है तो डार्क कलर में रहेगा, जैसे कि आप राइट हैंड साइड पे देख रहे हो। अगर एक्टिवेटेड नहीं है तो वो लाइट ग्रे कलर में रहेगा। आप उस फीचर के ऊपर टैब करके उस फीचर को अगेन एक्टिवेट कर सकते हैं। फॉरगेट पासवर्ड, ये सारी ऑप्शंस इसमें अवेलेबल हैं। और, uh, नाउ मैं लास्ट में अब आपको बताना चाहूंगा कि इसका एमआरपी और डीपी कितना है, तो जानना चाहेंगे, और कितना बीवी आपको मिलेगा। सो, दिल थाम के बैठिए, क्योंकि जो ये प्रोडक्ट है आपके बिजनेस में कई गुना ग्रोथ लाने वाला है। सो, इसका जो एमआरपी है Mighty guard का, this is seven hundred and ninety nine rupee and DP is triple six and the business volume is sixty percent which is three hundred and ninety nine rupee. PV आपको मिल जाता है 14.78। सो दिस इज अमेजिंग। हर किसी के फोन में जो भी अगर स्मार्टफोन यूज कर रहा है ये ऐप होना चाहिए। आजकल चोरियां फिजिकली नहीं हो रही, लॉकडाउन में सारे लोग घर हैं, कौन चोर आएगा चोरी करने के लिए। आजकल चोरियां हो रही हैं डिजिटली और बिना हमें पता चले चोरी हो जाती है और हमें खबर भी नहीं पड़ती। So this is the chowkidar, this is the mighty guard, international, uh, military grade. और जैसे कि मैंने आपको बताया, दिस इज लॉकडाउन प्रूफ। कोई कोरियर की जरूरत नहीं है इसको खरीदने के लिए, बेचने के लिए। Modicare डॉट कॉम पे जाएं, जैसे आप नॉर्मल परचेजिंग करते हैं प्रोडक्ट की वैसे परचेज करें। एसएमएस आएगा, उसमें एक्टिवेशन लिंक होगा, उसके ऊपर क्लिक करें और बहुत आसानी से ये आप परचेज करके, अ, यूज कर सकते हैं। अ, गूगल, अ, प्ले स्टोर पे ये अवेलेबल है, वहां से डाउनलोड कर लें। एक्टिवेशन लिंक के थ्रू आपका मोबाइल नंबर जो आप डालेंगे वो यूजर नेम रहेगा, आप पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो। यूजर नेम और पासवर्ड से आप एंट्री करेंगे, अ, लॉगिन करेंगे ऐप में, और जब से आप इसको यूज करना शुरू करते हैं तब से आप आज़ादी से इंटरनेट यूज कर सकते हो और बिना किसी इंटरनेट थ्रेट के, मालवेयर के डर के, you can use internet to productive, productively build your business. Thank you so much.
Fantastic, amazing, amazing products friends. इस समय में वर्चुअल प्रोडक्ट ये सिर्फ modicare ही कर सकता है। इस समय में इतना बड़ा बूम ये सिर्फ modicare ही ला सकता है। इट्स सो अमेजिंग। जितना मैं समझ रही हूँ, कम से कम इस महीने 10 करोड़ रुपया modicare अपने कंसल्टेंट्स की पॉकेट में इस सिर्फ इस एक प्रोडक्ट की बदौलत दे पाएगा। अब मेरा आपसे सवाल है, इस 10 करोड़ रुपए में से आप कितना रुपया आपकी पॉकेट में डालना चाहते हैं? आपको कितने रुपए की ज़रूरत है? कितना बड़ा आपका सपना है? देखिए, जो ये काम हुआ है ना, ये खाली आ, कुछ टेक्निकल डिसीजन नहीं है, ये कायनात आपका साथ दे रही है। ये कायनात आपको आपके सपनों से मिलाने में इंटरेस्टेड है। जो भी आपने सपने देखे हैं, जो आपने सपने देखने का साइंस और आर्ट सीखा है और जो आप उस पर तुल गए हैं कि हाँ अब ये सपना हमारा हर हाल में पूरा होकर के रहेगा, ये जो कुछ भी कर रही है, ये थाउजेंड माइक्रो डिसीजन जो है ये आपके फेवर में इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आपने सबकॉन्शियस माइंड सेट कर दिया है अपनी बड़ी सफलता के लिए। और ये टाइम आ गया है अपने कॉन्शियस माइंड को प्लीज़ करने का, ये टाइम आ गया है हमारी अपनी पॉकेट्स को प्लीज़ करने का, ये टाइम आ गया है दुनिया को दिखाने का कि जब सब कुछ बंद है हम ओपन हैं, जब सब कुछ धीमे चल रहा है हम तेज गति से दौड़ रहे हैं, जब हर कोई नीचे जा रहा है हम ऊपर जा रहे हैं और हमारे पास ताकत है उन नीचे जाते हुए लोगों को ऊपर उठाने की। उस ताकत को महसूस कीजिए, उस प्राउड ऑफ परफॉर्मेंस को फील कीजिए। जो आपकी कंपनी ने कर दिया उसे आप भी तो ओन करते हैं, ये आपके लिए भी तो शान की बात है। अब जरूरी है इस शान को, इस प्राउड ऑफ परफॉर्मेंस को फील करते हुए इस मैसेज को जो कर चुका है modicare, उस मैसेज को दुनिया तक पहुंचाने का। तो आइए चलिए बात करते हैं कि अब क्या करना है, हाउ टू डू इट, कैसे मैक्सिमम इस प्रोडक्ट का बेनिफिट उठाया जाए। सबसे पहली बात, जैसा कि आज सुब्रोतो सर सिखा रहे थे कि पहले के आएगा फिर एम आएगा, पहले नॉलेज आएगी फिर मनी आएगा। तो के वर्सेस एम की जब बात आती है तो आप सबको टाइम नहीं देना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। देखिए इतना समझ लीजिए, हम लोगों ने कोशिश करी तो हमने 2 दिन में जूम सीख लिया, हमने कोशिश करी तो हमने यूट्यूब लाइव, हमने फेसबुक लाइव, जो modicare के मैक्सिमम लोगों ने कभी नहीं किया था, जिस दिन हमने फैसला कर लिया हमने जल्दी से जल्दी ये सब सीख लिया। तो पहली बात ये ज़रूरी है कि आप सब अपना माइंड ओपन रखें। देखिए दो तरीके के लोग होंगे जो इस प्रोडक्ट के बारे में सोचेंगे। कुछ लोग कहेंगे अरे ये सब किसी को नहीं चाहिए, ये सब नहीं चलता। जो कहेगा नहीं चलता तो उनके लिए नहीं चलता, और जो कहेंगे कि बिल्कुल सही बात है, आजकल सारा के सारे लोगों का बिजनेस, मीटिंग्स जो हैं वो सब ऑनलाइन हो रही हैं, सब कुछ डिजिटल हो रहा है, हम सारे के सारे ट्रांजैक्शन डिजिटली कर रहे हैं। यहाँ तक कि सरकार जो लॉकडाउन में गरीबों को भी पैसा दे रही है ना, वो उनके अकाउंट में डाल रही है। जन धन खाते सबके खुले हुए हैं, तो हर किसी के खाते में पैसे जा रहे हैं, हर किसी को सिक्योरिटी चाहिए। आपको सबसे पहले ओपन माइंड के साथ अपने ब्रेन को ये कहना है कि इस प्रोडक्ट की ज़रूरत सबको है।
एक बात समझिए, इस मामले में ना राहुल सर की इस बात पे विश्वास कीजिए कि पिच वो तैयार कर रहे हैं, हमें बैटिंग करनी है। जब पिच उन्होंने बिछाया है, जब पिच उन्होंने तैयार किया है, इतना बड़ा एक्शन किया गया है, तो कंपनी ने सब कुछ देख परख के ही किया होगा। अगर इस प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं होती तो हमारी कंपनी ये प्रोडक्ट लाती ही नहीं। तो जो काम हमारे करने का नहीं है, ये काम हमारी कंपनी के करने का है कि क्या सही है क्या गलत है। कंपनी ले आई मतलब उन्होंने सारे पैमानों पर खरा उतार दिया इस प्रोडक्ट को। अब हमें ओपन माइंड के साथ इस प्रोडक्ट के अंदर घुसना है, इसकी जानकारी लेनी है, इसकी अवेयरनेस क्रिएट करनी है। तो आपके पास दो से तीन दिन हैं। देखिए, इस समय जो जितना फास्ट एक्शन करेगा, जो जितना फास्ट रिएक्ट करेगा, अपना रिएक्शन टाइम कम रखना है। एज ए स्मार्ट बिजनेसमैन आपको अपना रिएक्शन टाइम कम रखना है और आपको जल्दी से इस प्रोडक्ट के बारे में समझना है। आपकी अपलाइंस मीटिंग कर रहे होंगे, जूम मीटिंग कर रहे होंगे, उन जूम मीटिंग्स को अटेंड कीजिए, सुनिए, नोट्स बनाइए, सारे के सारे फीचर्स बेनिफिट को समझिए और फिर अपनी छोटे-छोटे लेवल पे जूम मीटिंग करना शुरू कीजिए। 20-20 लोगों की, लोगों को क्वेश्चंस पूछने दीजिए, लोगों के क्वेश्चंस आते हैं, आप अपने अपलाइन को या कंपनी मैनेजमेंट को कॉल कीजिए, उनसे क्वेश्चंस पूछिए, सारे के सारे आपको यानी इस समय क्वेश्चन भी सीखने हैं और आंसर भी सीखने हैं, खाली आंसर नहीं सीखना है। ये एक नया प्रोडक्ट है, टेक्निक टेक्निकल प्रोडक्ट है, टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और जितने भी मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल है ना इस टाइप के, उसमें जो अलग-अलग एक-एक प्रोडक्ट में जो एक-एक दो-दो फीचर होते हैं ना, वो सारे के सारे फीचर्स और उससे भी एक दो एक्स्ट्रा फीचर कंपनी ने एक प्रोडक्ट पे डाला है। तो जब कोई सोना हाथ में लग गया है तो सोने की खुशबू को देखना तो है, उसकी रंगत को देखना तो है, उसको अपने हाथ में लेकर के उस खरे सोने को प्यार तो करना है। तो आप दो, दो से तीन दिन लीजिए, कंपनी का सारा स्टाफ ट्रेंड है इस प्रोडक्ट पर और all across left and right Zoom meeting हो रही हैं, उन मीटिंग्स को अटेंड करके आप इस प्रोडक्ट को समझ जाइए। सबसे पहला हमें करना है कि इस प्रोडक्ट को समझिए। दूसरी बात, हमें सेल्फ यूज करना है, खुद खरीदना है। अगर हमने अपने मोबाइल पे नहीं लगाया, बिलीव मी, आप कुछ भी करके इस प्रोडक्ट से पैसा नहीं कमा पाएंगे। तो हम सबको सेल्फ यूज करना है। एक ले लेना है, कल से वेबसाइट ऑन हो जाएगी, एक आपको लेना है आपके लिए और एक आपको लेना है आगे सेल करने के लिए, शेयर करने के लिए। किसी को भी, जिस किसी इंसान को, जिस किसी मोदी केरियन को इस प्रोडक्ट से पैसा कमाना है, एक नहीं लेना है। ऑफर भी है, अर्ली बर्ड ऑफर है। अगर आप एक लेते हैं तो 60% बीवी है। अब आपने एक्स्ट्रा बीवी की इंपॉर्टेंस को समझा है 10 से 17 के बीच में और आपको मालूम है क्या मैजिक कर सकता है। आप एक लेते हैं तो 60% बीवी है, अगर आप दो या तीन लेते हैं तो 65% बीवी है और अगर तीन से चार से ज़्यादा लेते हैं तो 70% बीवी है। तो मान के चलिए किसी को एक नहीं खरीदना है, हम सबको मिनिमम दो ऑर्डर करने हैं, जिससे एक हम तुरंत अपने मोबाइल में लगाएं और एक हम किसी ना किसी के साथ शेयर करें। बिलीव मी, आपने एक ये प्रोडक्ट सेल कर दिया, आपका कॉन्फिडेंस लेवल इतने हाई लेवल पे होगा। आप एक सेल करोगे, वो एक्सपीरियंस अपने 100 नेटवर्क वालों को बताओगे, डाउनलाइन को बताओगे, वो 100 नेटवर्क वाले दो दो लेंगे, 200 होंगे, आपका एक खरीदा हुआ और एक सेल किया हुआ प्रोडक्ट आपको न जाने कितना बिजनेस दिलाएगा, कितना बीवी दिलाएगा और कितनी इनकम दिलाएगा, आपको इसका अंदाजा नहीं है। बट ये एक टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट है, ये न्यू कैटेगरी प्रोडक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपनी ये ऑफर क्यों लाई है? देखिए, हमेशा से मैं मानती हूँ, जैसे सचिन तेंदुलकर को चौके छक्के लगाने हमने नहीं सिखाया, उसको पता है कब चौका लगाना कब छक्का लगाना। ऐसे ही समीर मोदी जी को भी पता है कि भैया कब क्या करना कब क्या नहीं करना। राहुल जी अच्छे से जानते हैं आगे क्या करना क्या नहीं करना। तो अगर उन्होंने ये ऑफर दिया है मीन्स इसमें हमारी कोई जीत है। उन्हें कोई शौक नहीं है कि हमें कुछ एक्स्ट्रा पैसा दिया जाए, शौक है पर इस तरीके के ऑफर हमें नहीं दिए जाते हैं। अभी इसलिए दिए जा रहे हैं क्योंकि इस समय यही आपके काम आएंगे। हर किसी को मिनिमम दो प्रोडक्ट ऑर्डर करने हैं, सेल्फ यूज़ करना है। आप मीटिंग्स अटेंड कीजिए, आप छोटी छोटी जूम मीटिंग कीजिए, आप लोगों को सुनिए। खाली बात करना इंपॉर्टेंट नहीं है, लोगों को सुनिए कि लोग क्या कहते हैं। फिर जो भी क्वेश्चन आता है, आपके भी मन में आ रहा है, किसी और के भी मन में आ रहा है, कंपनी स्टाफ से, कंपनी ऑफिशियल से या अपने अपलाइंस को कॉल करके उन क्वेश्चंस की, जो भी आपके मन में कोई भी दुविधा हो ना, आपको किसी न किसी समझदार व्यक्ति से पूछ करके, याद रखिए समझदार व्यक्ति से, जिसको इस बारे में जानकारी नहीं वो आपको नहीं बता पाएगा, जिसको जानकारी है उन्हें आप, उनसे आपको पूछना है। फिर आपको लिस्ट बनानी है, प्रोस्पेक्ट लिस्ट, ऐसे प्रोस्पेक्ट लिस्ट जो लिस्ट जो डिसीजन मेकर हो। हर किसी घर में कोई ना कोई होता है जो इस टाइप की चीज़ें खरीदी जाएं या नहीं खरीदी जाएं का डिसाइडिंग अथॉरिटी रखता है। किसी घर में हस्बैंड होते हैं, किसी घर में वाइफ होते हैं, किसी घर में दादाजी होते हैं। तो आपको लिस्ट बनानी है डिसीजन मेकर की कि भैया कौन कौन है जिसको मैं इस प्रोडक्ट के बारे में बताऊं तो वो डिसीजन ले सकेंगे। फिर आपको उन्हें इन्वाइट करना है। कहाँ इन्वाइट करना है? इन्वाइट करने के लिए हम सबके सब टॉप अचीवर्स मिलकर के, हम सब आपके अपलाइन मिलकर के specially mighty guard theme based परिवर्तन मीटिंग्स करेंगे अगले कुछ दिनों में लगातार। तो आप अपने लोगों को इस परिवर्तन मीटिंग में लाइए, जहां हम इस प्रोडक्ट के बारे में भी बताएंगे, इस प्रोडक्ट से जुड़ी हुई opportunity के भी बारे में बताएंगे, इसकी सक्सेस स्टोरीज भी बताएंगे, इसकी नीड भी जनरेट करेंगे। तो आप अपने लोगों को स्पेशली Mighty guard बेस्ड परिवर्तन इवेंट में लेकर के आइए। बिलीव कीजिए, जो ऑफर क्लोज है उसको यूज कीजिएगा। आप जितने भी गेस्ट को लेकर के आते हैं उन्हें बताइए, देखिए इस पे एक सौ पचास रुपए के करीब तो रिटेल मार्जिन ही है, और फिर बीवी है, फिर अर्निंग है। जो व्यक्ति इस प्रोडक्ट की इंपॉर्टेंस जानेगा ना, वो ये भी जानेगा कि भैया गोल्ड माइन मिल गई है, आज वो खरीद सकता है और वो आगे बेच करके कमा भी सकता है और नीचे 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 पूरे नेटवर्क पे कमाया जा सकता है। ये प्रोडक्ट एक नई ही प्रोफाइल modicare के लिए खोलने जा रहा है। ये प्रोडक्ट एक नया ही प्रोफाइल हमारे लिए क्रिएट करने जा रहा है और इस प्रोडक्ट के थ्रू न केवल हमें अपने एग्जिस्टिंग बेस में या एग्जिस्टिंग प्रोफाइल में मूव करना है, हमें हर हाल में न्यू कैटेगरी में मूव करना है। लोगों को कहिए कि अगर आप ज्वाइन करके लेते हैं तो इतने में मिलेगा और इतनी अर्निंग आपको हो सकती है, और अगर ज्वाइन कर, नहीं करते हैं तो आपको इतने में पड़ेगा।
आप ये जो ऑफ़र है, ये जो रिटेल मार्जिन है, जो ये बीबी से होने वाली इनकम है, इसको एज साइनिंग ऑफ़र यूज़ कीजिए। बिलीव मी, इस लॉकडाउन के रहते रहते ही हम सब अपने नेटवर्क को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मैनीफोल्ड कर सकते हैं। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है दोस्तों जिसमें ना कोई डिलीवरी की ज़रूरत है, ना किसी स्टॉक टेकिंग की ज़रूरत है, ना ये कभी आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है। अनलिमिटेड आपके पास रहेगा, आप एडवांस में ख़रीद के रख सकते हैं। इसकी गारंटी, इसका जो एक साल का पीरियड है, जब आप इसको बेचेंगे, जब अगला पासवर्ड डालेगा उसके बाद से शुरू होगा। सब कुछ कंपनी ने सोच लिया है। आपको करना क्या है, सेल्फ यूज़। कल की कल ऑर्डर कीजिए, दो इनवाइट कीजिए, लिस्ट बनाइए, अपने लोगों को इनवाइट कीजिए और बड़े-बड़े सपने देखने लगिए कि ये प्रोडक्ट तो आया ही मेरे लिए है। आप सबको अपने आप से ये कहना है, ये प्रोडक्ट तो जैसे आया ही मेरे लिए है। अभी पिछले हफ्ते ही तो हमने नए-नए सपने बनाए हैं, पिछले हफ्ते ही तो हमने सबकॉन्शियस माइंड को सेट करना सीखा है और बस पिछले हफ्ते ही तो हमने अच्छे बड़े-बड़े अनाउंसमेंट्स किए थे और ये कायनात इतनी जल्दी रिएक्ट करती है, ये तो शायद आप सबको भी नहीं पता होगा, पर मुझे पता है। मैंने बहुत बार एक्सपीरियंस किया है, बट अब टाइम आ गया है अपने कॉन्शियस माइंड को प्लीज़ करने का। आइए मेरे सेशन का एंड एक स्टोरी से करती हूँ। एक बार एक माँ अपने बच्चे को लेकर के गांधी जी के पास गई और उनसे कहने लगी कि मेरा बेटा गुड़ बहुत खाता है, इसके दांत खराब हो रहे हैं, बस दिन भर गुड़ खाता रहता है, आप इसकी ये गुड़ खाने की आदत छुड़वा दीजिए। तो गांधी जी बोले, अच्छा पंद्रह दिन बाद आना। वो चली गई माँ। पंद्रह बीस दिन बाद जब वो वापस आई और फिर गांधी जी के पास गई कि गांधी जी बापू इसकी गुड़ खाने की आदत छुड़ा दो, तो बापू ने बच्चे के सिर पे हाथ फेर के बोला, बेटा गुड़ ज़्यादा खाना अच्छी बात नहीं होती, ये आदत छोड़ दो। बच्चा बोला अच्छा, और साइड में हो गया। तो माँ पूछने लगी कि मैं पंद्रह दिन पहले आई थी, अब ये बात तो पंद्रह दिन पहले भी कह सकते थे। तो बापू कहने लगे, पंद्रह दिन पहले मैं कैसे कहता, मैं खुद भी बहुत गुड़ खाता था, मैंने तुम्हारे जाने के बाद पंद्रह दिन में अपनी गुड़ खाने की आदत छोड़ी है, तो मैं आज इस बच्चे से कह पा रहा हूँ कि बेटा गुड़ खाने की आदत छोड़ दो। तो वही दोस्तों हमें करना है, जो चीज़ हम खुद आजमाएंगे नहीं वो हम किसी को सिखा नहीं पाएंगे। तो सबसे पहला फॉरमोस्ट अपना ऑर्डर डालिए, एक नहीं दो का ऑर्डर डालिए और बस मीटिंग्स अटेंड कीजिए, लर्न कीजिए, लर्न कीजिए, लर्न कीजिए और फिर earn earn earn. Sky is not the limit, छा जाइए। All the very best.